जीवन में प्रत्येक एक्टिविटी किसी न किसी कारण से शुभ या अशुभ होती है। प्रश्न यह उत्पन्न होता है कि हमें इस चीज का इल्म होना चाहिए, जानकारी होनी चाहिए कि जो हम काम करने जा रहे हैं, जिस वातावरण में हम रह रहे हैं, कब हमारे लिए शुभ रहेगा और कब हमारे लिए अशुभ रहेगा। शुभ और अशुभ किसी भी कार्य का होना, किसी भी घटना कर्म का होना, यह हमारे ऊपर ही निर्भर करता है। बशर्ते हमें इस चीज की जानकारी हो कि ऐसा करने से यह कार्य हमारे लिए शुभ होगा और ऐसा करने से यह अशुभ होगा। अब ये जो शुभ और अशुभ किसी कार्य का होना या तो हमारे अनुभव पर निर्भर करता है कि जब जब मैं अमुक रास्ते से गया तो मैं जिस कार्य से के लिए गया उस कार्य में मुझे सफलता मिली, और जब जब मैं दूसरे रास्तों से गया मुझे कार्यों में सफलता नहीं मिली। तो अनुभव आपका क्या कह रहा है? अनुभव कह रहा है कि हमारा वह रास्ता जिस पर चलकर हमें सफलता मिल रही है वही हमारे लिए शुभ है, इसलिए हमें उस रास्ते से ही अपने कार्य की सफलता का चयन करना चाहिए। और कुछ शुभ अशुभ की जानकारी हमें कोई एक्सपर्ट देता है। अब इसे छोटे से उदाहरण से समझते हैं। स्वास्थ्य अनुकूल नहीं रहता, हम फिजिशियन के पास में गए, उन्होंने हमें बताया आपको ब्लड प्रेशर हाई रहता है।
नमक कम खाना आपके स्वास्थ्य के लिए शुभ है और नमक ज़्यादा खाना आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। मुझे आप ये बताओ कि कौन ऐसा व्यक्ति है जो अशुभ को अपनाएगा और शुभ को छोड़ देगा? स्वाभाविक है, जैसे ही आपको ये जानकारी मिली कि ये कार्य करना मेरे लिए शुभ है और ये कार्य ने करना मेरे लिए अशुभ है, मेरे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, आप घर आते कह देते हैं कि भाई देखो आज से मेरे जो चपाती बनाओ उस आटे में नमक मत डालना, जो सब्जी बनाओ उसमें जितना नमक डालते हो उससे आधा नमक डालना, ऊपर से मैं नमक डालता हूं सब्जी में, अब वह मैं नहीं डालूंगा। क्यों ये ऐसा सब क्यों मैं कर रहा हूं? क्योंकि मुझे मालूम है अगर ऐसा करूंगा तो मेरा स्वास्थ्य ठीक रहेगा और इसके विपरीत करूंगा तो स्वास्थ्य गड़बड़ हो जाएगा। इसी प्रकार से अगर डॉक्टर ये कह दे कि आपको शुगर की तकलीफ है, बड़ी हाई है, भाई आपको मिठाई बंद करनी पड़ेगी, दूध बंद करना पड़ेगा, चीनी डालना, चीनी से बना हुआ सामान बंद करना पड़ेगा। आप तुरंत यह डिसीजन ले लेते हैं कि मैं अब मावे से, मावे की मिठाइयाँ नहीं खाऊंगा, अब मैं फीकी चाय पीऊंगा, अब मैं फीका दूध पीऊंगा और कम से कम मीठा खाऊंगा। क्यों? क्योंकि अगर मीठा खाते हैं तो वह आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है और मीठा कम लेते हैं या लेते ही नहीं हैं वो स्वास्थ्य के लिए अच्छा है। तो हम कौन सा कार्य जो हमारे लिए शुभ है वह करना चाहेंगे। तो आप यहां यह देखिएगा कि जब हम अपने स्वास्थ्य के प्रति इतने सजग है तो दूसरी घटनाओं के लिए हम सजग क्यों नहीं रहेंगे। हर व्यक्ति चाहता है कि वह स्वस्थ रहे, सुखी रहे। हमेशा याद रखिए, कम से कम दो सुख तो हमारे जीवन में बने ही रहने चाहिए। वैसे जो सात सुख बताए गए हैं वो सातों ही होने चाहिए अपने जीवन में। पहला सुख निरोगी काया, अगर हम निरोगी है तो दुनिया हरी भरी दिखाई देती है, चिड़िया की, चिड़ियाओं की चहचहाट हमें मधुर सुनाई देती है, बच्चों की किलकिलाहट भी हमें बहुत अच्छी लगती है। तो पहला सुख निरोगी काया, दूसरा सुख घर में हो माया। कम से कम भाई इनको तो अपनाएं, आगे तो देखो कैसी लक्ष्मी आती है और क्या-क्या होता है, कैसा पुत्र होता है, ये तो सब बाद की चीजें हैं। तो आज मैं इसी कड़ी में यह आपको बताने जा रहा हूं कि आप यदि अपनी जन्म कुंडली, लग्न कुंडली और चंद्र कुंडली रखते हैं या आपको जानकारी है, तो ऐसी परिस्थिति में आप जो भी कार्य करें उसमें आपके लिए यदि अंक कहीं मायने रखता है तो आपके लिए शुभ अंक कौन सा होगा, ताकि उन अंकों को अपने जीवन में अपना कर हम सुखी हो सके। और शुभ रंग हमारे लिए कौन सा होगा। ये दोनों शुभ अंक और शुभ रंग, ये दोनों में आज आपके, आपको बताऊंगा कि किस तरह से हम अपनी चंद्र राशि के लिए ज्ञात करते हैं। अब एक और बात मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा और वह यह है कि इसका ढिंढोरा पीटने की हमें आवश्यकता नहीं होती है। अपने को ऐसा लगा, विगत अनुभव हमारे कहते हैं, हाँ यार ये अंक जब जब मेरे काम आया मुझे लाभ मिला, ये रंग जहाँ जहाँ मैंने अपनाया मुझे लाभ मिला, तो ऐसे में निश्चित रूप से उनका पालन करना चाहिए। दूसरी बात मैं आपको ये बता ही देता हूं कि देखिएगा कि ये जो शुभ अंक है और शुभ रंग है, ये हमारे भारतीय jyotish के अनुसार मैं आपको चंद्र राशि से बतला रहा हूं। हो सकता है न्यूमरोलॉजी में यदि आपका विश्वास है तो आपके लिए शुभ अंक, शुभ रंग कोई दूसरा हो सकता है। देखिए, बाजार में बुखार की नामालूम कितनी टैबलेट्स आती है, लेकिन डॉक्टर तो आपको एक ही कंपनी की और टेबलेट लिखेगा और आप वही लेंगे। ऐसे ही jyotish में चाहे वह न्यूमरोलॉजी हो, चाहे हमारा भारतीय jyotish हो, चाहे अन्य किसी देश का jyotish हो या अन्य किसी नाम से पुकारा जाए, सब में अपनी अपनी व्यवस्थाएं दी हुई है। आप यदि चंद्र राशि में विश्वास रखते हैं, मेरे इस एपिसोड को पूरा सुनिएगा और यदि अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया आप इसे सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा, क्योंकि मेरी कोशिश हमेशा आप तक सरल और सुलभ और बहुत ही सारगर्भित बातें पहुंचाने का रहता है। मैं हमेशा अपने व्यूअर्स को कुछ ऐसी ही बातें बताना चाहता हूं जिन्हें वह बिना किसी ज़्यादा प्रयास के सरलता से अपना सके और एक सुखी जीवन जी सके। तो चलो मैं अपने इसी बिंदु पर आ ही जाता हूं। अब इसमें क्या है, आप जैसा जानते हैं कि चंद्र राशि तो बारह होती है, मेष है, वृषभ है, मिथुन है और इसी क्रम में यह कुंभ और मीन राशि तक कुल बारह राशियां होती है। पहले मैं शुभ अंक और उसके बाद में शुभ रंग यानी कि कलर आपको जानकारी दूंगा। मेष राशि जो पहली राशि है, इसका शुभ अंक एक, तीन, पांच और छह है, जबकि शुभ रंग इसका लाल होता है। दूसरी राशि हमारी आती है वृषभ राशि आती है, इसका रंग, इसका अंक, शुभ अंक एक, तीन, पांच, आठ और नौ है, जबकि इसका शुभ रंग सफेद, नीला, हल्का भूरा होता है। तीसरी राशि आती है मिथुन, शुभ अंक तीन, चार, पांच और सात।
कलर हरा और नीला। चौथी राशि आती है कर्क। इसका शुभ अंक है एक, तीन, पांच और बारह है, जबकि शुभ रंग है सफेद और हल्का पीला, लाइट येलो। पांचवी राशि है हमारी सिंह। शुभ अंक है दो, तीन, पांच और नौ और शुभ रंग है इसका लाल। कन्या, शुभ अंक है एक, दो, पांच और सात, जबकि इसका रंग है हरा। तुला, इसका शुभ अंक है तीन, चार और सात। शुभ रंग है सफेद, नीला और हल्का भूरा। वृश्चिक, शुभ अंक एक, छह, आठ और रंग लाल। धनु, शुभ अंक एक, तीन, चार और शुभ रंग है पीला। मकर, तीन, छह, सात और आठ, शुभ रंग है नीला और काला। कुंभ, दो, चार और आठ, कलर है आसमानी नीला। मीन, तीन, चार, आठ और दस, यह सुनहरा पीला, जो शुभ रंग है इसका वह है सुनहरा पीला। तो मैंने अभी आपको शुभ अंक और शुभ रंगों की जानकारी दी है। मुझे उम्मीद है कि आप इनकी तरफ यदि थोड़ा सा ध्यान देंगे तो ऐसी परिस्थिति में संभव है कि आप इन अनुकूल अंक और अनुकूल रंग का अपने जीवन में फायदा ले सकें।
हमेशा ध्यान रखिएगा। देखिए, मैं एक शिक्षाविद हूँ और मैं आपको एक ही बात कहूँगा कि ये सब सपोर्टिंग्स होते हैं जीवन में सक्सेस के लिए, ये सब सपोर्टिंग्स होते हैं। और अंधविश्वास करके केवल और केवल आप सोचे कि मैं अंक और रंग इनसे सफलता प्राप्त कर लूंगा, तो देखिए ऐसा नहीं है। हाँ, जहां आपको सौ रुपए का मुनाफा होना है, एक सौ दस रुपए का हो सकता है, एक सौ पच्चीस रुपए का हो सकता है, लेकिन आप सोचो कि सारा का सारा मुनाफा मेरा जो है वो केवल रंग और अंक की वजह से ही है, यह गलत गलत फहमी जो है वह हमें दूर ही रखनी चाहिए। हमारे अन्य ग्रह गोचर भी काम करते हैं, हमारा कर्म भी काम करता है और ना मालूम अन्य और कितनी बातें काम करती है। केवल एक सपोर्टिंग के रूप में कि बढ़िया रहेगा, अगर कहीं आपको चुनाव करने की जरूरत पड़े तो ऐसी परिस्थिति में आप चुनाव शुभ अंक और शुभ रंग का ही करें। शेष आपके अपने स्वयं पर निर्भर करता है। आपका जीवन सुखी रहे। इसी के साथ जय श्री कृष्ण।